Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों 20 एमसीक्यू क्वेश्चंस लेकर के मैं आपके समक्ष आई हूँ। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को छाट कर लाया गया है जो आपके एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। कल शाम को मैं किसी कारणवश वीडियो अपलोड नहीं कर सकी, तो दोस्तों आपके पास अब टाइम बहुत कम बचा है, तो इस कंडीशन में आप उन टॉपिक को ज़रूर ध्यान दीजिए जो आपको आता है और कन्फ्यूजन है, जिससे आपको जो टॉपिक आता है उससे क्वेश्चंस गलत ना हो सके और अपना जो भी डाउट है उसको क्लियर करते रहिए। तो दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, श्री हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल की स्थापना कब हुई? When was Shri Hanuman Vyayam Prasarak Mandal established? जैसा कि इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग जानते हैं, 1914 में अमरावती महाराष्ट्र में दो वैद्य भाई अंबादास कृष्ण वैद्य तथा अनंत कृष्ण वैद्य ने किया था। इसका उद्देश्य था भारत का, भारत में देशीय शारीरिक शिक्षा का विकास करना। तो यहाँ तो आप जानते हैं, इसी के तहत दोस्तों यहाँ पे एक, अ, व्यायाम विशारद का प्रमाण पत्र भी 1924 में शुरू किया गया था, 5 सप्ताह का, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन इस तरह से वहाँ पे आपको पूछ भी सकता है कि श्री हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल की स्थापना कब हुई थी, लेकिन ऑप्शन में दो हज़ार उन्नीस सौ चौदह दिया ही नहीं रहेगा। इस कंडीशन में आपको ऑप्शन नंबर ई उपरोक्त में से कोई नहीं टिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 2 है, स्नायु जोड़ती है, लिगामेंट्स कनेक्ट। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर पढ़ते ही आपने आंसर दे दिया होगा, जैसा कि मैंने आपको कई बार बताया हुआ है, जो लिगामेंट और टेंडन होती है। लिगामेंट जो होती है वो जोड़ों पर दो हड्डियों को जोड़ती है और जो टेंडन होती है वो कंकाल मांसपेशियों यानी स्केलेटल मसल्स को हड्डियों से जोड़ती है। तो यहाँ पे स्नायु एंड लिगामेंट किसको जोड़ती है? अस्थि को अस्थि से, bone to bone. Option number A right होगा। लिगामेंट में जो खिंचाव और चोट आ जाती है उसको स्प्रेन यानी मोच कहते हैं। जो टेंडन और मांसपेशी में खिंचाव मोच, अ, चोट आती है उसको स्ट्रेन और खिंचाव कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर की कौन सी पेशी फेंकने वाली मसल्स है? Which of the body is a throwing muscles? तो दोस्तों आप जानते हैं थ्रोइंग मसल्स जो है वो होता है पेक्टोरेलिस मेजर। कौन होता है? Pectoralis major. तो यहाँ पे पेक्टोरेलिस मेजर कहीं ऑप्शन में दिया ही नहीं है, ठीक है, पेक्टोरेलिस मेजर कहीं दिया ही नहीं है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर ई।
इसके अलावा जो बॉक्सर मसल्स होती है वो सेरेटस इंटीरियर को बोला जाता है। रोइंग मसल्स लैटिमस डोर्सी को बोला जाता है। Swimmer muscles deltoid and latissimus dorsi को बोला जाता है। थ्रोइंग मसल्स पेक्टोरलिस मेजर को जो हमारे वक्ष पर होती है। And tailor muscles sartorius muscles को बोला जाता है। मलखम या राइडर मसल्स एडक्टर मंगस को बोला जाता है। लिफ्टर मसल्स डेल्टाइड मसल्स को बोला जाता है। कॉफ मसल्स गैस्ट्रोनिमियस को बोला जाता है। Right climber muscles latissimus dorsi को बोला जाता है। एंड आगे की ओर झुकने में जो मांसपेशी संकुचित होती है उसको क्वाड्रिसेप्स मसल्स बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका का श्वसन किसके द्वारा नियंत्रित होता है? Respiration of the cell is controlled by. तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं जो केंद्रक यानी कोशिका होता है, कोशिका के समस्त कार्यों को नियंत्रित करती है, तो कोशिका के श्वसन को भी केंद्रक ही नियंत्रित करती है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। तो जो केंद्रक होती है कोशिका में वो नियंत्रक केंद्र कहा जाता है, जो कोशिकाओं के कार्यों को नियंत्रित करती है तथा कोशिकाओं की दोबारा उत्पत्ति के कार्य को भी संपादित करती है। इसके अंदर माइक्रोस्कोप देखने से जो द्रव्य भरा रहता है उसको न्यूक्लियोप्लाज्म यानी केंद्रक द्रव्य कहते हैं, जिसके अंदर बारीक धागों के जाल जैसा संरचना होता है जिसे क्रोमेटिन जालिका कहते हैं, जो है डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है। ये भी याद रखिएगा, पूछ सकता है। और यही क्रोमेटिन जालिका जो है जब नई कोशिकाओं का विभाजन होता है या बनता है उस दौरान लंबे धागों में बदल जाती है। इन्हीं लंबे धागों को गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम कहते हैं। गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम जो है लंबे धागे की तरह डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है। यह मनुष्य की कोशिका में तेईस जोड़े यानी कि छियालीस गुणसूत्र होते हैं। एंड डीएनए का फुल फॉर्म होता है डी डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड। डीएनए से दोस्तों जीन का निर्माण होता है। जीन जो है अनुवांशिकता का वाहक होता है, जो एक व्यक्ति के अनुवांशिक गुणों को दूसरी पीढ़ी से, एक व्यक्ति के अनुवांशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ले जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, रक्त का ऑक्सीकरण किस में होता है? Oxidation of blood takes place in. जैसा कि आप जानते हैं जो हमारा हृदय का दो भाग होते हैं और चार चैम्बर यानी चार कक्ष होते हैं। बाएं दाएं भाग में अशुद्ध रक्त, बाएं भाग में शुद्ध रक्त बहता है और दो अलिंद ऊपर और दो निलय नीचे होते हैं। तो दोस्तों जैसा कि जब समस्त शरीर के समस्त अंगों से अशुद्ध रक्त शिराओं के द्वारा दाएं अलिंद में आती हैं और दाएं अलिंद से बाएं अलिंद निलय में जाती हैं और बाएं निलय से पल्मोनरी वाल्व के रास्ते फेफड़ों में शुद्ध होने के लिए जाती है अशुद्ध रक्त। वहाँ पे शुद्ध होकर के ऑक्सीकृत होकर के पल्मोनरी शिराओं के द्वारा बाएं अलिंद में जाता है और बाएं अलिंद से शुद्ध रक्त बाएं निलय में जाता है। बाएं निलय से शुद्ध रक्त एरोटिक वाल्व के रास्ते महाधमनी में जाता है और महाधमनी की समस्त शाखाओं के द्वारा शरीर के समस्त अंगों तक पहुंचा दिया जाता है। इस प्रकार रक्त का ऑक्सीडेशन जो होता है फेफड़ों यानी लंग्स में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिकाओं को नियंत्रित करने वाला केंद्र कौन है? The centre the control the cell is. तो कोशिकाओं का नियंत्रक केंद्र बोला जाता है, नियंत्रित करता है केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन है, किसी चीज को फेंकने में कलाई के आकुंचन में कौन सी पेशी सम्मिलित नहीं है? Which muscles is not involved in flexion of wrist while throwing an object. दोस्तों आकुंचन यानी फ्लेक्शन करने में, कलाई को फ्लेक्शन करने में कौन सी पेशी सम्मिलित नहीं है? तो सबसे पहले आप देखेंगे कौन सम्मिलित है। यहाँ पे सम्मिलित होता है flexor carpi radialis and flexor digitorum. यहाँ पे सम्मिलित नहीं है मेजर टेर, टेरेस मेजर। ये दोनों जो मसल्स होती हैं, या हमारे जो एल्बो होता है उसके आगे हमारे जो फोर आर्म होता है वहाँ पे पाई जाती हैं, जो कलाई के आकुंचन यानी कलाई फ्लेक्शन में मदद करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कंधीय मेखला का अग्र झुकाव क्या कहलाता है? What is the forward tilt of shoulder girdle called? तो यहाँ पे दोस्तों स्कंधीय मेखला की बात कर रहा है, यानी कि जो हमारे धड़ वाला भाग है आगे की ओर झुक जाएगा, तो यानी पीछे की ओर जो वक्ष वाला भाग है वो उठ जाएगा, यानी कुबड़ा हो जाएगा। तो कुबड़ा को हम कहते हैं काइफोसिस। यहाँ पे काइफोसिस आपका राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन आपको कंधे को आगे की ओर झुकने को तो राउंड शोल्डर भी कहते हैं, लेकिन यह स्कंधीय मेखला की बात कर रहा है। तो यहाँ पे अगर अच्छे से देखा जाए तो राउंड शोल्डर भी हो सकता है, लेकिन अगर स्कंधीय मेखला यानी कि पूरी धड़ वाला भाग को अगर नीचे आगे की ओर झुकने की अगर बात कह रहा है तो पीछे की तरफ उठ जाएगा पिछला वाला भाग, वक्ष वाला भाग, तो काइफोसिस होगा। ठीक है, यहाँ पे एक अच्छे से इसको देखना होगा क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर आठ को थोड़ा आप देखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, काइफोसिस को गोल कमर और हंचबैक आदि नामों से जाना जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बाहरी बल से आंशिक सहायता को यह भी कहा जाता है। Partial assistance from a external force is also called. एक बाहरी बल से आंशिक सहायता को क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है एक्टिव रेंज ऑफ मोशन, यानी कि एरोम, ए आर ओ एम। इसका फुल फॉर्म पूछ सकता है आपके एग्जाम में, ए आर ओ एम का फुल फॉर्म क्या होगा? तो एक्टिव रेंज ऑफ मोशन। और पी आर ओ एम का फुल फॉर्म क्या होगा? Passive range of motion. A A R O M का फुल फॉर्म क्या होगा? Active assistive range of motion. Next question है कि जो रोगी सक्रिय रूप से व्यायाम नहीं कर सकते उनके लिए सुझाए गए व्यायाम है। What are the recommended exercise for patients was who can not exercise activity? जो नहीं कर सकते सक्रिय रूप से व्यायाम उनके लिए सुझाए गए व्यायाम कौन सा है इसमें से? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा passive range of motion, P R O M. याद रखिएगा, जो सक्रिय रूप से व्यायाम नहीं कर सकते उनके लिए passive range of motion PROM के लिए सुझाव दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दुर्बल मांसपेशियों वाले रोगियों के लिए और संधि पीड़ा के कारण सीमित संचलन की स्थिति के लिए व्यायाम है। Exercise for patients with weak muscles and limited movement conditions due to arthritis are. तो दोस्तों, दुर्बल मांसपेशी वाले रोगियों के लिए और संधि पीड़ा के कारण सीमित संचलन की स्थिति के लिए व्यायाम कौन सा है? तो इसके लिए व्यायाम होगा active assistive range of motion, यानी ए ए आर ओ एम। याद रखिएगा, यहाँ पे दो तीन प्रकार से जो व्यायाम नहीं कर सकते डेली बेसिस पे, सक्रिय नहीं है, उनके लिए P R O M passive range of motion, और जो दुर्बल मांसपेशी वाले हैं, आर्थराइटिस के शिकार है, उनको active assistive range of motion यानी A R A A R O M के व्यायाम सुझाव दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिरोबंध के तल पर संधियों का संचलन लेकिन तल से दुर्गमन को क्या कहा जाता है? Movement of joints along the plane of affinity but not across the plane is called. दोस्तों यह क्या कर रहा है कि शिरोबंध जो हमारा, अ, जॉइंट्स है वहाँ से संधियों का संचलन यानी कि मोमेंट हो रहा है और वो अपने तल से मतलब शरीर से दूर जा रहा है, तो कंधे को आप बगल में ऐसे उठाएंगे तो उसको हम एबडक्शन बोलेंगे। क्या बोलेंगे? एबडक्शन। ठीक है, ये इस कंडीशन वाला स्थिति है। ठीक है, यहाँ पे हम कंधे को इस तरह उठाए हैं, ये क्या है? एबडक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आइसोकाइनेटिक विधि किस विद्वान ने सर्वप्रथम प्रस्तुत किया? ये क्वेश्चन पूछा भी था। Which scholar first introduced is isokinetic method. तो दोस्तों आइसोकाइनेटिक को उन्नीस सौ अड़सठ में जेम्स पेराइन ने सबसे पहले खोजा था। जेम्स जे जे पेरिन यहाँ पे राइट आंसर होगा। आइसोटोनिक की खोज ली डोने ने किया था। आइसोमेट्रिक की खोज हेटिंगर मुलर ने किया था। आइसोकाइनेटिक की खोज जेम्स पेरिन यानी उन्नीस सौ अड़सठ में किया था। दोस्तों मैं आपको जैसे कि पहले पुराने वाले वीडियो में मैंने आपको बताया है कि आइसोटोनिक की खोज उन्नीस सौ तिरपन में ली डोने ने किया था और आइसोमेट्रिक की खोज उन्नीस सौ चौवन में हेटिंगर मुलर ने किया था। तो आपने कहीं कमेंट में बोला था कि आइसोटोनिक की खोज उन्नीस सौ तिरपन में नहीं उन्नीस सौ चौवन में हुआ था, लेकिन बुक में जो एस एन सिंह के बुक है उसमें आइसोटोनिक की खोज उन्नीस सौ तिरपन में दिया हुआ है और आइसोमेट्रिक की खोज उन्नीस सौ चौवन में दिया हुआ है। इसमें से कौन राइट है? ए किसी अन्य बुक से यदि आप ऑथेंटिक जानते हैं तो उसको कमेंट में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऐसा अभ्यास जिसमें हृदय गति लगभग अधिकतम एक सौ पचहत्तर से एक सौ अस्सी प्रति मिनट पहुंच जाए और उस दौरान वी ओ टू मैक्स नब्बे से सौ परसेंट हो तो अभ्यास की चाल को क्या कहेंगे? तो दोस्तों इस कंडीशन में अभ्यास की चाल को क्रिटिकल स्पीड कहा जाएगा। वी टू मैक्स क्या होता है? अधिकतम ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक विज्ञान का पितामह किसे कहा जाता है? तो इस आधुनिक विज्ञान का पितामह गैलीलियो को बोला जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, ब्राजील का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो दोस्तों आप सबको पता है फुटबॉल ब्राजील का राष्ट्रीय खेल है। आइस हॉकी कनाडा का राष्ट्रीय खेल है।
एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय खेल प्राधिकरण SAI sports authority of India की स्थापना किस वर्ष हुई? In which year was sport authority of India establish? तो दोस्तों sport authority of India SAI की स्थापना 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को हुआ था। यहाँ पे उन्नीस सौ चौरासी राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ चौरासी को भारत सरकार के यूथ अफेयर्स और खेल मंत्रालय के खेल विभाग द्वारा इसकी स्थापना किया गया था। और दोस्तों यहाँ पे कुल आम सभा में इसके तिरालीस सदस्य होते हैं और कार्यकारिणी सभा में अट्ठाईस सदस्य होते हैं। और दोस्तों यहाँ पे जो साई का चार कार्यात्मक यानी फंक्शनल विंग्स होते हैं, जिसमें से पहला है शैक्षणिक या अकादमिक खंड, जिसके अंतर्गत दो आते हैं, एक खेलों के लिए अकादमिक खंड जो N S N I S Patiala है, एक शारीरिक शिक्षा के लिए अकादमिक खंड जो त्रिवेंद्रम में L N C P E के रूप में सत्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को स्थापित किया गया था। तो जो Patiala N S N I S है वहाँ प्रशिक्षक का प्रशिक्षण ले रहे शिक्षकों को एक वर्ष का diploma course and sports coaching में दो वर्षीय masters course and sports medicine में दो वर्षीय डिप्लोमा कोर्स एंड शारीरिक शिक्षा अध्यापकों के लिए छः सप्ताह के सर्टिफिकेट के और सेवारत प्रशिक्षकों के लिए पुनश्चर्या पाठ्यक्रम यहाँ पे कराया जाता है। याद रखिएगा, स्पोर्ट्स कोचिंग में दो वर्ष, स्पोर्ट्स और मास्टर्स कोर्स, स्पोर्ट्स मेडिसिन में दो वर्ष डिप्लोमा कोर्स, याद रखिएगा पूछ सकता है। और प्रशिक्षकों यानी कोचों को ही प्रशिक्षण दिया जाता है यहाँ पे एक वर्ष का डिप्लोमा कोर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूरी तरह से शारीरिक, मानसिक और सामाजिक कुशल क्षेम की स्थिति ही स्वास्थ्य है, न कि केवल रोग या अशक्तता की अनुपस्थिति। यह विचार किसका है? दोस्तों आप जानते हैं केवल रोगों से ठीक होना ही स्वास्थ्य नहीं है, बल्कि शारीरिक, मानसिक, सामाजिक सभी रूप से पूर्ण कुशल होना स्वास्थ्य है। तो यहाँ पे इस बात को कहे हैं विश्व स्वास्थ्य संगठन ने, डब्ल्यू एच ओ यानी कि world health organisation. World health organisation की स्थापना सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुआ था। नेक्स्ट है, लाल ज्वर किन कीड़ों के द्वारा उत्पन्न होता है? तो दोस्तों लाल ज्वर जो है वह स्ट्रेप्टोकोकल हिमोली स्ट्रेप्टोकोकल हीमोलिटिकस से कीड़ा नामक कीड़े के काटने से फैलता है।
नेक्स्ट है, बैडमिंटन में ड्रॉप शॉट का अर्थ क्या है? तो दोस्तों बैडमिंटन में ड्रॉप शॉट का अर्थ है जाल के निकट शटल डालना, putting the shuttle close to the net. तो दोस्तों ये था आज के सेशन के 20 MCQ क्वेश्चंस। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में आपको कुछ गलत लगा होगा या कुछ मिस्टेक होगा तो कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।